बॉलिवुड की लेटिस्ट खबरों को जाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारी चैनल स्टल्वी अड़ा को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें बॉलिवुड एक्टर सल्मान खान की फैंस की खुशी इन दिनों सात्वे आस्मान पर है अभी वो फिल्म रेज 3 के ट्रेलर को लूप में देखने में बिजी ही थे कि अब एक और बड़ी ख़बर आ गई है सल्मान खान की टीवी गेम शो दस का दम के लाउच की तारीक का भी एलान हो चुका है सल्मान खान का शो दस का दम चार जून से ऑन एयर होगा यही नहीं बल्कि ये शो वीकेंड पर नहीं बल्कि सोमवार से शुकरवार प्रसारित होगा मीडिया रिपोर्ट्स के मताविक फिल्म रेस 3 की स्टार कास्ट शो के पहले एपिसोड में बतौर महमान नज़र आएगी आपको बता दे कि इस से पहले रेस 3 के स्टार्स सल्मान खान की दूसरे रियालिटी शो पेक बॉस 11 में भी प्रमोशन के लिए गये थे ये शो सोनी टीवी पर प्रसारित होगा चैनल पर इस शो की बापसी को लेकर मेकर्स काफी उटसाहित हैं सोनी टीवी के बिजनस हेड दानिश खान ने कहा है कि मेरा हमेशा से ये मालना रहा है कि शो का दिये ने भोस से मेल खाना चाहिए हम सल्मान खान के बिना शो की कल्पना ही नहीं पर सकते हैं और उन्होंने आगे कहा कि ये शो ब्यान के बारे में नहीं बल्कित जिन्दगी के अल्धों पर आखरित है सल्मान खान के क्विज्ज शो दस का दम प्रीन में कुल 26 एपिसोड होंगे इसके लिए एक्टर को 88 करोन रुपे मिलेंगे पिछली बार की तरह इस शो के नए सीजन के कंटेस्टेंस सेलेबरेटी नहीं बल्कि आन लोग होंगे हाला कि फिल्म प्रमोशन के लिए कुछ सेलेब्स शो का हिस्सा बनेंगे दिल्चस बात ये है कि शो के चौते सीजन यानि के दसका दम पोर की भी तैयारी शुरू हो गई है इस रूम से फिल्म प्रमोशन के रिपोर्ट कि एंगि बात शो कि गजय יक्षा दुरू